नमस्कार फ्रेंड्स, मैं आत्रेयी विश्वास रॉय एक बार फिर से आप सभी का Representing India में स्वागत करती हूँ। हाल ही में मैंने ये फील किया है कि आप लोगों को मेरा रिएक्शन और review का वीडियो बेहद पसंद आ रहा है और कुछ फॉलोअर्स ने मुझे ये भी कहा कि मैं कुछ वीडियोस पर रिएक्ट करूं, तो मैंने भी सोचा कि आपकी फरमाइश पर गौर किया जाए और हफ्ते में एक review का वीडियो कम से कम तो मैं आपके लिए लेकर ही आऊँ, और इसीलिए मैं आ चुकी हूँ आज एक और म्यूज़िकल वीडियो के साथ जिसका मैं review करूंगी। I hope कि आपको पसंद आए। north east India के आर्ट एंड कल्चर और इसके ज़बरदस्त music से हम सभी वाकिफ हैं और इसी म्यूजिकल लिस्ट में एक ऐसा गाना है जो आजकल बहुत पॉपुलर हो रहा है, मिलियंस में इसके व्यूज जा रहे हैं और आजकल मेरा फेवरेट गाना यही है। मैं बात कर रही हूँ ani twma chaya गाने की, जो आजकल ज़बरदस्त तरीके से हिट हो रहा है। ये गाना एक रोमांटिक ट्रैक है जो एक छोटी सी love story पर बेस्ड है। हीरो और हीरोइन को एक दूसरे से बहुत प्यार है और दोनों ही एक दूसरे में खोए रहना पसंद करते हैं। इस music वीडियो में दोनों के ही बेहद रोमांटिक सीन्स को दिखाया गया है, जिसमें वो एक दूसरे को रिंग पहनाते हैं, कहीं हीरो और हीरोइन बाहर बेहतरीन जगहों पर घूमने के लिए जाते हैं, साथ ही फ्रेंड्स के साथ कैंपिंग करने के लिए भी कई जगहों पर जाते हैं। ऐसे मोमेंट्स को दिखाया गया है जहां पर हीरो और हीरोइन एक दूसरे को बहुत केयर भी करते हैं। लेकिन थोड़ी ही देर में इस love story में एक ट्विस्ट आ जाता है। एक और लड़की की एंट्री होती है जिससे इस love story को एक love triangle का एंगल दिया जाता है। उसके बाद इनके लाइफ में काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न्स आते हैं, काफ़ी अप्स एंड डाउन्स होते हैं। इस वीडियो को अगर आप आगे देखेंगे तो आप भी इमोशनल हो जाएंगे, जैसा कि मैं बहुत हद तक हो गई थी। शायद आपकी आंखों से आंसू भी निकल आए।
जहां तक मुझे समझ आया, ani twma chaya का मतलब होता है कि आखिर मेरी क्या गलती है, और ये स्टोरी भी उसी ट्रस्ट पर बेस्ड है। इसमें एक्टर विभा शुभजीत और सुष्मिता की एक्टिंग तारीफ़ काबिल लगी। शुभजीत और विभा के बीच में ट्रस्ट इशू को बहुत अच्छे से रिप्रेजेंट किया है डायरेक्टर parmita reang ने, और यहाँ पर एक्टर सुष्मिता की भी तारीफ होनी चाहिए, उनका अपलॉड होना चाहिए अपने किरदार को बिल्कुल परफेक्टली एक्ट करने के लिए और अपने एक्सप्रेशन से नेगेटिव किरदार को बखूबी निभाने के लिए।
लव और ट्रस्ट पर बेस्ड इस music वीडियो में अपनी सुरीली आवाज़ दी है parmita reang और स्क्वोंग देव वर्मा ने। इन दोनों की आवाज़ का जादू बिल्कुल छा गया है और मुझे इस गाने के लिरिक्स को समझने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं हुई, क्योंकि हर गाने के लाइन का लिरिक्स इंग्लिश सबटाइटल में दिया हुआ है।
पौरोमिता बहुत ही टैलेंटेड हैं, ये मैं उनके कई हिट सॉन्ग्स देखने और सुनने के बाद कह रही हूँ।
Parmita ने सिर्फ इस गाने में अपनी आवाज़ नहीं दी है, बल्कि इस गाने की स्टोरी लिखी है और तो और गाने को कंपोज भी किया है।
मैंने इस गाने को बिल्कुल दिल से फील किया है। मैंने देखा कि इस वीडियो के सारे एक्टर्स ने कमाल का परफॉर्मेंस दिया है और हर छोटे से छोटे सीन को भी परफेक्ट बना दिया है।
वीडियो के लॉन्ग शॉट्स बहुत अच्छे से कैप्चर किए गए हैं। एक्टर्स के सारे इमोशंस इस वीडियो में अच्छी तरह से शूट हुए हैं, चाहे वो प्यार वाले शॉट्स हो, गुस्सा हो, जेलसी हो या फिर रूठना मनाना या फिर रोना, सबकी वीडियोग्राफी कमाल की है। मेरे ओपिनियन में इसकी एंडिंग थोड़ी सी अलग होती तो मैं ज़्यादा खुश हो जाती और आंखों से आंसू नहीं निकलते, लेकिन ये डायरेक्टर्स की सूझबूझ थी कि उन्होंने एंडिंग को भी एक अलग ट्विस्ट दिया है और sad ending रखकर ऑडियंस को बांधे रखा है। north east के ऐसे टैलेंट्स को मेरा सल्यूट है।
इस वीडियो को देखकर लगा जैसे north east India music album की दुनिया में एक अपना अलग लेवल, अपना एक अलग स्टैंडर्ड बना रहा हो। साथ ही
परफेक्ट वीडियोग्राफी के शॉट्स, बेहतरीन एक्सप्रेशन, ऑसम स्टोरी लाइन और सबकी दमदार एक्टिंग ने लोगों का और खासकर मेरा दिल जीत लिया है।
अगर आपको मेरा ये म्यूजिकल वीडियो का review पसंद आए तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि north east India के टैलेंट्स वर्ल्ड वाइड फेमस हो सके, उनका नाम और आगे बढ़ सके। साथ ही अगर आपको इस वीडियो यानी कि आमी तोमा छाया का गाना देखना हो तो मेरे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मौजूद है, ज़रूर जाइए और इन्जॉय कीजिए ये गाना। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए, मेरे चैनल के साथ जुड़िए, सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और मैं कोशिश करती रहूंगी कि हर हफ्ते एटलीस्ट एक reaction video music का आपके लिए ज़रूर लेकर आऊं। नमस्कार।